नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube Channel Finyoedge पे। Tata Technologies का आईपीओ आया और आईपीओ आने के बाद शेयर में जबरदस्त गिरावट बना। मतलब पहले जब आईपीओ आया इसका तो बहुत सारे इन्वेस्टर्स ने यहाँ पे खरीदारी किया है, डिमांड बहुत जबरदस्त देखने को मिला था इन्वेस्टर्स को, उससे क्रेज था। उसके बाद शेयर का प्राइस 1400 के आसपास पहुंचा, उसके बाद जबरदस्त गिरावट बना, 1100 के आसपास ये शेयर पहुंच गया। और अभी Tata Technologies ने जो इसका Q3 का रिजल्ट है वो पोस्ट कर दिया है दोस्तों। Q3 का रिजल्ट आया है Tata Technologies का। तो अभी क्या करना चाहिए, मतलब अभी ये शेयर तेजी बनाया गया था, Q3 का रिजल्ट क्या हुआ है तो डिटेल में समझेंगे दोस्तों हम लोग इस वीडियो में Tata Technologies के शेयर को लेकर। और यहाँ पे एक चीज हम लोग आपके साथ शेयर करना चाहेंगे, जहाँ पे बहुत सारे बोल सकते हैं कि हमारे YouTube Channel के सब्सक्राइबर्स है या फिर जो व्यूअर्स है वीडियोस देखते हैं, बहुत बार आप लोग Target प्राइस पूछते हैं। तो क्या होता है देखिए, Target प्राइस हम लोग नहीं दे सकते हैं, हर एक चीज का कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस रहता है तो वो फॉलो करना पड़ता है। और पैसा आप लगाते हैं, हम लोग कोशिश करते हैं जो वीडियोस बनाते हैं उसको लेके, शेयर को लेके जो भी इंफॉर्मेशन है वो थोड़ा रिसर्च करते हैं, उसको मतलब जो है आपके साथ शेयर करते हैं। तो आप उसको अच्छी तरह से समझिए क्या चल रहा है, वो हम लोग शेयर में मतलब क्या चल रहा है वो दिखाने की कोशिश करते हैं वीडियो के माध्यम से, वो समझिए। उसके बाद आप खुद एक बार निर्णय लीजिए, देखिए कि शेयर में क्या चल रहा है, उसके बाद ही आप सोचिए शेयर में खरीदारी करना है या नहीं करना है। दोस्तों पैसा आपका है, इसलिए हमेशा आप जो है सही जानकारी लेने की कोशिश कीजिए। जय हिंद दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बातें। दोस्तों Tata Technologies का जो Q3 2023 का माफ कीजिए, Q3 24 का जो रिजल्ट आया है अभी, वहां पे 1.6% का जो है ग्रोथ देखने को मिला है in its rupee revenue to 1289.5 crore का, व्हाइल नेट प्रॉफिट जो है 6.1% बढ़ गया है। दोस्तों हम लोगों ने कुछ दिन पहले एक Tata Technologies को लेकर एक वीडियो बनाया था और इसका Q3 के रिजल्ट को लेकर बात किया था कि Q3 का रिजल्ट कैसा हो सकता है Tata Technologies का, और वहां पे बताया था कि Q3 का रिजल्ट एक अच्छा खासा रिजल्ट हो सकता है कि Tata Technologies पोस्ट करे, क्योंकि इसका जो Q2 2024 का रिजल्ट था उसमें भी अगर आप देखते हैं तो Tata Technologies ने एक अच्छा खासा रिजल्ट पोस्ट किया था। Tata Technologies के कुछ बड़े बड़े क्लाइंट्स है, 4 या 5 क्लाइंट्स है, उसमें से टाटा मोटर्स वगैरह जो है इसमें से बहुत जबरदस्त रेवेन्यू जो है मिलता है Tata Technologies को, जो एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करता है टाटा मोटर्स या फिर और एक दो ऐसे क्लाइंट्स है उसमें से।
उसके अलावा tata Technologies जो है टेक्नोलॉजी सेक्टर में खुद को मतलब इसका जो बिजनेस है इसको अलग किया है एक, उसका जो डिफरेंट मतलब बोल सकते हैं कि इसके जो कुछ पॉइंट्स है ऐसे है कि जो बाकी कंपनी से ये अलग से एक अच्छा खासा मार्केट में बिजनेस कर पाता है। तो अभी यहाँ पे देख सकते हैं मतलब जो इसका Q3 2024 का रिजल्ट आया है इसमें 1289.5 करोड़ का जो है रेवेन्यू में ग्रोथ हुआ है। नेट प्रॉफिट 1000 माफ कीजिए 170.2 करोड़ का जो है डॉलर रेवेन्यू हुआ है, जो कि 0.9% अप है एंड 154.8 मिलियन हुआ है। एंड यहाँ पे देख सकते हैं while earning its earning जो है before interest and taxes margin remain constant, जो कि ईयर ऑन ईयर 16.2% के आसपास है। डॉलर रेवेन्यू की बात करते हैं इसका, जो आप देख सकते हैं जहां पे dollar revenue of its services vertical which contributes 78% of its overall operating revenue dropped 1.7% which अभी यहाँ पे वॉरेन हैरिस जो है मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव है Tata Technologies का, उन्होंने कहा है कि ड्यू टू मतलब इसका जो seasonality of the traditionally weak quarter as well as the completion of the larger deal, तो लार्ज कुछ डील इन लोगों का हुआ था। तो अभी यहाँ पे Tata Technologies का देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है बोल सकते हैं कि जो इसका एडिशन मतलब did not make any net additions to its large clients with deal value of over 5 million during the period. However, it added 172 employees to its मतलब net head count में, and even as attrition dropped by 1.8% जो कि Q3 अर्निंग्स में देखने को मिल रहा है। अभी यहाँ पे पोस्ट अर्निंग में देख सकते हैं इंटरव्यू में जो इन्होंने मिंट में इंफॉर्मेशन शेयर किया है, जो Tata Technologies के मतलब हैरिस है सीईओ है, उनके ओर से सीईओ की ओर से बताया गया है कि सिग्नल मतलब इसका जो पोटेंशियली म्यूटेड है and to the ongoing financial year. अभी यहाँ पे मतलब Tata Technologies का जो क्वार्टरली देखते हैं आप, on quarterly performance was as we expected, मतलब अभी जो इसका बोल सकते हैं कि Tata Technologies का Q3 का रिजल्ट आया है, इसका जो क्वार्टरली रिजल्ट आया है, ये बोल सकते हैं कि जो मैनेजमेंट का कहना है Tata Technologies का कि जैसा इन लोगों ने सोचा था कि ऐसा ही मतलब जो है बोल सकते हैं कि रिजल्ट आया है। ग्रोथ जो है rate was somewhat muted given that Q3 is typically soft because of festival and holidays. तो यहाँ पे Tata Technologies का जो Q3 का रिजल्ट आया, मतलब आप बोल सकते हैं कि एक बहुत बड़ा ब्लास्ट नहीं हुआ है, बहुत बड़ा तेजी नहीं देखने को मिला है Q3 के रिजल्ट में, म्यूटेड रिजल्ट था। और यहाँ पे इन लोगों का कहना है कि जो फेस्टिवल और हॉलिडे सीजन है Q3 में, उसके चलते जो है रिजल्ट उतना बड़ा नहीं देखने को मिल रहा है। We are also coming to the end of an engagement with a Southeast Asia OEM for whom we finished engineering and test and validation of two electric vehicles. तो यहाँ पे Tata Technologies जो है इनके ओर से कहा मतलब।
South south east Asia में जो है इन लोगों का मतलब दो ऐसे व्हीकल्स का जो टेस्ट भी हुआ है, वैलिडेशन वगैरह हुआ है। एंड उन लोगों का मतलब बोल सकते हैं कि अभी जो रिजल्ट है यहाँ पे ब्लोइंग आवर रिसोर्सेज, बट मतलब यहाँ पे इंपैक्ट जो है इसका ग्रोथ देख सकते हैं recorded over the last couple of years. तो फिलहाल यहाँ पे एग्जीक्यूटिव जो है TATA Technologies का मार्च क्वार्टर में एक्सपेक्ट इन लोगों का कहना है कि last of when the end of the previous deal affects the company, beyond this we are extremely bullish about financial year 2025। तो फिलहाल यहाँ पे मतलब Q3 का रिजल्ट तो उतना कुछ खास नहीं आया है, बट इन लोगों का कहना मतलब 2025 में हो सकता है कि एक मतलब अच्छा खासा रिजल्ट पोस्ट करे और ये लोग फिलहाल बुलिश है। अभी यहाँ पे अनाउंस देख, देख सकते हैं कि फाइव की डील जो है यहाँ पे signings and partnership and alliance such as the one of Agratas जो है Tata Sons subsidiary on battery technology and another Intel and ARM. तो अनदर मतलब जो यहाँ पे बोल सकते हैं कि तीन चार इन लोग का डील हो रहा है जो कि टाटा सन्स का ही एक सब्सिडरी कंपनी है एग्राटस एंड जो इंटेल एंड आर्म के साथ। एंड यहाँ पे ये लोग बोल सकते हैं कि ये जो डील हो रहा है कुछ इसके चलते ये लोगों को मतलब लग रहा है कि मतलब TATA Technologies का जो कहना है कि बुलिश है फिलहाल ये लोग, हो सकता है कि बाद में मतलब जो क्वार्टर का रिजल्ट आए उसमें एक अच्छा खासा रिजल्ट TATA Technologies पोस्ट करे। एंड यहाँ पे जो डील हुआ है run off with the South East Asian OEM will continue in Q4, so we will have to find a way to backfill that. This will likely taper growth in Q4. By Q1 financial 25 will back to stronger जो इसका ग्रोथ है। तो यहाँ पे थोड़ा देखिए जो बोल सकते हैं कि अभी Q3 2024 का रिजल्ट आया तो हो सकता है कि दोस्तों Q4 twenty twenty, Q4 twenty four का, फोर का जो रिजल्ट आए उसमें भी TATA Technologies उतना कुछ बड़ा रिजल्ट पोस्ट ना करे। एंड यहाँ पे Q मतलब इन लोगों का मतलब जो जैसी बोल सकते हैं कि Q1 25 का, का जो रिजल्ट आएगा उसमें इन लोगों का कहना है कि एक अच्छा खासा रिजल्ट हो सकता है कि TATA Technologies की ओर से पोस्ट किया जाए। अभी इसका डिटेल में देखते हैं जो टोटल रेवेन्यू हुआ है TATA Technologies का Q3 24 का वो हुआ है 1320.1 करोड़ का। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस जो है 1052.8 करोड़ का हुआ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करते हैं 236.5 करोड़ का हुआ है। वही दोस्तों जो EBIDTA है 267.2 करोड़ का हुआ है। नेट प्रॉफिट की बात करते हैं 170.2 करोड़ का हुआ है। तो यहाँ पे TATA Technologies का जो बोल सकते कि पहले मतलब इस ये जो हम लोगों ने रिजल्ट देखा है अभी ये कंसोलिडेटेड रिजल्ट है और इसके बोल सकते हैं कि जो Q2 2024 का Q2 24 का जो रिजल्ट आया था दोस्तों उसमें TATA Technologies ने एक अच्छा खासा रिजल्ट पोस्ट किया था, क्योंकि अगर देखेंगे तो उसमें अच्छा खासा ग्रोथ हो रहा था। और अभी फिलहाल देखेंगे तो मार्केट को जैसे एक्सपेक्टेशन था ऐसा TATA Technologies का बोल सकते हैं कि Q3 का 2024 का रिजल्ट जो है नहीं देखने को मिला है Q3 24 का। तो अभी यहाँ पे शेयर होल्डिंग की बात करते हैं जहाँ पे प्रो-, जो प्रमोटर्स है, प्रमोटर्स के पास 55.39% का स्टेक है, एफआईएस के पास 2.02% का स्टेक है, म्यूचुअल फंड के पास 1.93% का स्टेक है, अदर इंस्टीट्यूशन के पास 0.71% का स्टेक है और पब्लिक के पास 39.
95% का स्टेक है। और फिलहाल अभी share का प्राइस जो है एक हज़ार एक सौ चौवालीस के आसपास चल रहा है, one thousand one hundred forty four rupees के आसपास चल रहा है। तो यहाँ पे अगर आप share अभी खरीदते हैं तो बहुत ही सोच समझ के खरीदारी कीजिए। इसका जो एक हाई प्राइस बनाया था लगभग चौदह सौ रुपये के आसपास पहुंच गया था ये share और चौदह सौ रुपये के आसपास पहुंच गया था। और इसका जो लो प्राइस बना था दोस्तों एक हज़ार एक सौ तीस रुपये के आसपास ये share पहुंच गया था। तो बहुत ज़्यादा Target प्राइस नहीं रखना चाहिए, ये share में एक बार बुलिश रन होने दीजिए, उसके बाद आप सोच सकते हैं। और आपको कैसा लगता है tata Technologies का share, जरूर आप हमें कमेंट करके बताइए। Disclaimer देना चाहेंगे दोस्तों, हम लोग ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहते हैं कि कोई भी share आपको खरीदना चाहिए या बेचना चाहिए। रिक्वेस्ट करते हैं जब भी आप कोई share खरीदते हैं या बेचते हैं खुद से एक बार जरूर रिसर्च कर लीजिए। उम्मीद है जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड share जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube Channel Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए।